हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे और बेहतर होंगे। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं, ये देखिए ये कितना सुंदर और कितना प्यारा करेला या करेली जो भी आप कहते हो आपके सामने है। ये देखिए एक और आपको मैं इसका फल दिखाता हूँ, ये भी लगा हुआ है, थोड़ा छोटा है अभी, बहुत अभी डेवलप करेगा ये। और एक और फल हम आपको दिखाऊंगा इसमें, ये देख लीजिए ये थोड़ा उससे ज़्यादा डेवलप हुआ है, बन रहा है। ऐसे ऐसे कम से कम पंद्रह से बीस फल इसमें लगे हुए हैं। और आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास स्पेस कम हो, जगह कम हो, तो आसानी से और कम खर्च में आप जो है कि इस करेली, लौकी, कोहड़ा के लिए आप जो है कि क्या बना सकते हैं, machan आराम से बना सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये मेरा जो घर है, ठीक है, ये मेरे घर की बाउंड्री वॉल है, ठीक है, चारों चार चारों तरफ जो बाउंड्री वॉल होती है वो है। उसी बाउंड्री वॉल के बगल में मैंने इसके बीज डाल दिए थे और ये करेले करेले का जो पौधा है वो बढ़ने लगा। तो मैंने क्या किया कि एक जो है कि नेट लाया ख़रीद करके और नेट ऊपर से नीचे लटका दिया, और एक नेट मैं लाया ख़रीद करके दूसरे कलर का। तो उसे मैंने क्या किया, एक जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये छड़ है, ठीक है, बाउंड्री के ऊपर जो छड़ लगी होती है दीवार के ऊपर, उसी छड़ से मैंने इसका एक सिरा बांध दिया और चौड़ाई में इसको फैलाने के लिए मैंने ये डंडे लगा दिए ताकि चौड़ाई इसके आराम से फैले। चूँकि यह नेट है तो बहुत जल्दी सिकुड़ जाता है ये, ठीक है। तो एक सिरा मैंने इसका बांध दिया था बाउंड्री वॉल के ऊपर जो लगे हुए छड़ में, और उसका एक सिरा मैंने ये स्टील के जो बार लगे हुए हैं, जो स्टील के डंडे लगे हुए हैं, उसमें मैंने इसको बांध दिया हुआ है। तो अब लंबाई में, ठीक है, लंबाई में ये आराम से कम से कम दस से बारह फीट ये फैल गया है। अब आराम से जो है कि इस पर करेला हुआ, चाहे लौकी हुआ, चाहे नेनुआ हुआ, चाहे जो भी हुआ, वो आराम से इसकी बेलें जो है कि फैलती जाएंगी। देखिए पूरा मैं आपको सीन दिखा दे रहा हूँ इस पर। और ये जो मैंने डंडे लगाए हुए हैं तो इसको मैंने चौड़ाई में फैलाने के लिए लगाए हुए हैं। तो बस एक सौ अस्सी रुपये का मैंने नेट ख़रीदा इंटरनेट से, और बाकी सारी चीज़ें मेरे पास थी ही। तो कम से कम खर्च में मैंने बढ़िया आराम से machan ये बना लिया है। अब इस पर फ़िलहाल तो मैंने करेला उगाया हुआ है, बाकी भी चीज़ें मैं इसमें उगाऊंगा और आपको अपडेट मैं करता रहूँगा। तो आपके पास भी अगर ऐसी इतनी कम जगह है तो मेरा ये तरीका इस्तेमाल करिए और आराम से आप भी अच्छा खासा इसमें कर लेंगे और बढ़िया क्वालिटी की चीज़ें आप इसमें उगा पाएंगे, ठीक है। इसमें मैं कोई केमिकल केमिकल खाद नहीं डालता, इसमें मैं ऑर्गेनिक खाद ही डालता हूँ, ठीक है। एक बार आपको मैं और ओवरव्यू दिखा देता हूँ। देखिए ये कितने मज़े से ये जाल पे आराम से पसरा हुआ है और देखिए ऊपर से नीचे गया हुआ है और वो जाल के सहारे आराम से ये पसर रहा है और ये फैल रहा है। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।